जय हिंद दोस्तों, मैं किशन आप सबका स्वागत करता हूं। शुरू करते हैं आज के डिफेंस समाचारों को। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, गलवान संघर्ष के दौरान वीर गति को प्राप्त हुए जवानों को सत शत नमन। बढ़ते पहले डिफेंस अपडेट की तरफ। दोस्तों, हाल ही में सैटेलाइट इमेजेस से पता चल रहा है कि भारत ने लेह एयरबेस पर दूसरे रनवे पर काम शुरू किया है और आप सब जानते हैं कि पिछले चार सालों से लगातार तनाव बना हुआ है एलएसी पर। ऐसे में जो इमेज है वो बताती है कि यहाँ का रनवे 2000 मीटर लंबा होगा, यानी कि यहाँ से हर तरीके के एयरक्राफ्ट ऑपरेट हो सकते हैं। और ये लेह में ऑलरेडी जो मौजूदा 3255 मीटर का रनवे है उसका पूरक होगा। और दूसरा रनवे बन जाने से दोस्तों भारतीय वायुसेना की जो ऑपरेशनल इफेक्टिवनेस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि यहाँ से ऑपरेशन फ्लेक्सिबिलिटी होगी, भीड़ भाड़ कम होगी और किसी भी खतरे का मुंहतोड़ जवाब दिया जा सकता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारतीय नौसेना ने अभी हाल ही में एक इंटरनल मीटिंग की है, जिससे कि ये संकेत मिल रहा है कि भारतीय नौसेना आगे चार Aircraft Carriers को ऑपरेट करेगी, यानी कि चार एयरक्राफ्ट फ्लीट इंडियन नेवी में होंगे। इससे भारत को जो स्ट्रैटेजिक डिप्लॉयमेंट है वो करने की अनुमति मिलेगी, खासकर कि कई रीजन्स में, जिसमें कि Arabian Sea, Bay of Bengal और इंडियन ओशन रीजन शामिल है। चौथा एयरक्राफ्ट जो होगा वो मेंटेनेंस और रिफिट के लिए होगा। और भारतीय नौसेना की तरफ से संकेत ये भी मिल रहा है कि दो एयरक्राफ्ट कैरियर पैंसठ हज़ार टन के डिस्प्लेसमेंट के साथ होंगे, जिनका निर्माण 2030 से शुरू हो जाएगा और भारतीय नौसेना 2038 तक चार एयरक्राफ्ट कैरियर ऑपरेट करेगी। हालांकि इस टाइम तक आईएनएस विक्रमादित्य अपनी रिटायरमेंट की एज में होगा। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों, भारत पांचवी पीढ़ी के फाइटर जेट AMCA प्रोग्राम के लिए अब 3D Printing की क्षमता का पता लगा रहा है और इसके जरिए लागत में कमी और टर्न अराउंड समय और साथ ही साथ जो मटेरियल का इस्तेमाल होगा उसमें भी कई फायदे मिलेंगे। और H A L 3D Printing में अपनी विशेषज्ञता का लाभ उठाने के लिए जो निजी क्षेत्र की कंपनियां हैं उनके साथ भागीदारी करने की बातचीत कर रहा है। बात साफ हो जाती है कि 3D Printing के जरिए सामग्री यानी कि मटेरियल की बर्बादी कम होगी, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण होता है और इस टेक्नोलॉजी से जुड़ी एक आम चुनौती भी होती है। और दोस्तों एक चीज़ और है यहाँ पर, जो कंप्यूटर न्यूमेरिकल कंट्रोल यानी कि सीएनसी मशीन होती है वो अक्सर काफ़ी टाइम लेती है, जिसकी वजह से मटेरियल्स की बर्बादी भी होती है, क्योंकि एच ए एल का ध्यान इस वक्त AMCA के कॉम्प्लेक्स स्टेल्थ डिज़ाइन पर है, जहां पे हाई क्वालिटी फिनिश काफ़ी महत्वपूर्ण होती है। यानी कि दोस्तों भारत अभी तक 3D Printing का इस्तेमाल AMCA प्रोग्राम के लिए नहीं कर रहा था, लेकिन अब जरूरत पड़ी तो शुरू कर दिया है इसका अधिग्रहण और प्राइवेट सेक्टर की कंपनी से बात करनी शुरू कर दी है। यानी कि दोस्तों जो चीज़ हमारे यहाँ काफ़ी पहले आ जानी चाहिए थी, मैं बात कर रहा हूँ 3D Printing की, वो अब जाकर शामिल की जा रही है। तो आप देखिए ना कि हम कितने पीछे चल रहे हैं। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों, भारतीय सेना अब अपनी एयर डिफेंस क्षमता को अपग्रेड कर रही है, जिसमें कि स्वदेशी आकाश एयर डिफेंस सिस्टम को कई महत्वपूर्ण जगहों पर तैनात किया जा रहा है और जो पुराने एस ए थ्री उनकी जगह आकाश सैम को तैनात किया जा रहा है। और हाल ही में इसका एक उदाहरण कश्मीर के अवंतीपोरा में देखा गया है, और क्योंकि ये जगह रणनीतिक रूप से काफी महत्वपूर्ण है, यहाँ पर एक आकाश बैटरी को तैनात किया गया है।
चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों। आप सब जानते हैं कि भारतीय सेना को Ak-203 असॉल्ट राइफलें मिलनी शुरू हो गई है और वो भी काफी देरी के बाद। फिलहाल तो सत्ताईस हजार राइफलों का शुरुआती बैच सेना को दिया गया है, लेकिन दोस्तों इस देरी के बाद अब ये पूरी योजना ट्रैक पर आ गई है। अगले दो हफ्तों में आठ हज़ार और राइफलें दी जाएंगी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो स्वदेशीकरण की बात कही जा रही थी इस राइफल में, वो अभी पच्चीस परसेंट है, यानी कि पच्चीस परसेंट जो इस राइफल के पुर्जे हैं वो भारत में निर्मित है, क्योंकि भारतीय सेना अब अपनी पुरानी इंसास राइफलों को हटाकर अत्याधुनिक राइफलों का इस्तेमाल कर रही है। इसीलिए इंडियन आर्मी के मॉडर्नाइजेशन प्रयास में Ak-203 की काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका होगी। हालांकि भारत और रशिया का ये जो ज्वाइंट वेंचर है, उनका मानना है कि वो अगले दो सालों के अंदर राइफलों की स्वदेशी सामग्री को सत्तर परसेंट तक बढ़ा देंगे। इससे न केवल विदेशी आयात पर निर्भरता कम होगी, बल्कि रोजगार के अवसर भी पैदा होंगे और भारतीय रक्षा उद्योग को बढ़ावा मिलेगा। वहीं दूसरी तरफ रशिया की एक team made in India Ak-203 राइफलों पर भारतीय सेना के जो टेक्नीशियंस हैं उन्हें प्रशिक्षित भी कर रही है। इंडियन एक्सप्रेस पैच बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। छत्तीसगढ़ के नारायणपुर में एक एनकाउंटर हुआ है जिसमें कि करीबन आठ नक्सलियों को मार गिराया गया है। इस दौरान एक जवान भी वीरगति को प्राप्त हुआ है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। गृह मंत्रालय के आदेश पर CRPF का एक बड़ा काफिला मणिपुर के लिए रवाना हुआ है और ये जो काफिला है वो संघर्षग्रस्त जो क्षेत्र है उसमें दाखिल हुआ है। ऐसे में भारत सरकार अब चाहती है कि यहाँ जो मामला चल रहा है वो जल्द से जल्द खत्म हो। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने लगातार दूसरे कार्यकाल के लिए कार्यभार संभालने के बाद विशाखापत्तनम के पूर्वी नौसेना कमान का अपना पहला भारी दौरा किया और पूर्वी समुद्री तट पर भारतीय नौसेना की ऑपरेशनल तत्परता की समीक्षा की है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों, सेना के कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल धीरज सेठ ने भटिंडा मिलिट्री स्टेशन में आर्मी एविएशन बेस का दौरा किया और उन्होंने ऑपरेशनल रेडीनेस और हाल ही में हुए बुनियादी ढांचे के अपग्रेडेशन की समीक्षा की। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों, चाइना ने 18 वर्टिकल लॉन्च यूनिट के साथ 6200 टन टाइप 093 परमाणु पनडुब्बी मॉडल का अनावरण किया है। मॉडल में थोड़ा कुबड़दार पीठ आप देख सकते हैं। इसका टीयर ड्रॉप शेप डिजाइन है और कहा जा रहा है कि इसमें इंटीग्रेटेड सोनार स्टेशन और पाल पर एक सिग्नेचर इंटीग्रेटेड ऑप्टिकल इलेक्ट्रॉनिक मस्तूल, inducted pump jet propulsion system होगा। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों, कैडेट डिफेंस सिस्टम अब एक ऐसा लोइटरिंग म्यूनिशन बना रही है जिसकी पेलोड क्षमता 40 किलोग्राम की होगी और इसकी रेंज होगी 150 किलोमीटर, वो भी रेडियो फ्रिक्वेंसी पर। लेकिन अगर ये सैटेलाइट आधारित है तो इसकी रेंज काफ़ी ज़्यादा होगी। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों, निब्बी ग्रुप को लेटर ऑफ इंटरेस्ट मिला है म्यूनिशन इंडिया लिमिटेड से, जिसके तहत वो दो दशमलव पाँच लाख जो यूनिट है एक सौ पचपन एम एम और एक सौ सात एम टी शेल्स की उनकी आपूर्ति करेगी और इस सौदे की कीमत करीबन छह सौ बयासी करोड़ रुपए है। डीआरडीओ प्रोपेलेंट कास्टिंग को खरीद रहा है जो कि डुअल पल्स रॉकेट मोटर है। इसे precision guided long range surface to air missile के लिए डिजाइन किया गया है और इसका ट्रायल इस साल के अंत में होगा। गोवा शिपयार्ड लिमिटेड को एक एक्सपोर्ट कॉन्ट्रैक्ट मिला है लग्जमबर्ग बेस्ड ग्रुप से, जिसके तहत वो नेक्स्ट जनरेशन ड्रैगर की आपूर्ति करेगी।
बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों। दोस्तों इसराइल और हमास की जंग चल रही है और ऐसे में पहली बार अमेरिका ने इसराइल के एक संगठन के खिलाफ एक्शन लिया है। दरअसल इस समूह का नाम है तसाव नाइन, जिसे कि बैन कर दिया गया है क्योंकि ये गाजा में जो मानवीय सहायता वाले ट्रक होते हैं उन्हें रोकता है, उन पर हमला करता है। अमेरिकी विदेशी विभाग की तरफ से कहा गया है कि तसाव नाइन के कार्यकर्ताओं ने इस साल की शुरुआत में कई महत्वपूर्ण क्रॉसिंग शेलम्स को भी बंद कर दिया था और बाद में जो ट्रक भेजे गए थे मानवीय सहायता के लिए उन्हें आग लगा दी। ऐसे में दोस्तों अमेरिका का ये जो बैन है वो काफी चौंकाने वाला है। ऐसे में इस ग्रुप में दोस्तों कई रिटायर्ड मिलिट्री ऑफिसर भी हैं और ये जो ग्रुप है दोस्तों वो इसी साल जनवरी में उभरा है। पहले इस ग्रुप का नाम तसाव एट था। आज का क्वेश्चन है दोस्तों, किस देश के पास क्रायोजेनिक से संबंधित तकनीक नहीं है? Option A Russia, B Japan, C चीन और डी कनाडा। आप कमेंट में अपना आंसर जरूर दीजिएगा। सही उत्तर देने वाले का कमेंट लाइक भी किया जाएगा। फिलहाल इतने तक के टॉप डिफेंस अपडेट। वीडियो के सामने कोई प्रश्न जवाब है, आपको कोई सवाल है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।